बागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल DKDZTLCache में तो दोस्तो यहाँ पर आप सभी के लिए मेरे पास में अपडेट है बहुत जरूरी अपडेट है जरूरी जो है यह जानकारी दोस्तो आप लोगों साथ में यहाँ पर शेयर कर रहा हूं जो की है regarding migration सो दोस्तो यहाँ पर आप सभी लोगों को मालुम है कि जो हमारा लास्ट जो पार्ट रहता हूं य km लोगों को कमप्लीट करना है या जिसके बारे में हम लोगों को थोड़ा सा केरफूल हो को करके अपने जो step ऑने 77 steps ँनको complete करना होता हूं तो वो है migration ठीक है तो migration last step और आप सभी लोगों को मालूम है कि वो जब कंप्लीट होगा तब आपके पास में जो है यहां पर बैलेंस आपके वॉलेट के अंदर आएगा तो अभी बहुत सारे ऐसे लोग हैं दोस्तों पीछे जब मैंने वीडियोस अपलोड करीं थी तो काफी सारे लोगों के कमेंट्स भी आये थे जिनका कंसर्ण ये है KYC जो कर रहे हैं लोग उनको हटा दो आप ठीक है फिलहाल क्योंकि KYC के लिए जो है चीजे प्रोसेस में चल रही हैं और आगे भी KYC हमारे पास में आने वाली है लेकिन फिलहाल अभी कुछ और वॉलेट्स ऐसे भी है या कुछ आइनियर अभी हो गया होगा आप मैंसे बहुत सारे लोग जो होंगे ठीक है जिनका माइगरेशन नहीं हुआ है या जिनके पास में बैलेंस नहीं आया आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हो ठीक है तो मुझे थोड़ा से एक आइडिया लग जाएगा कि यहां पर दोस्तों फाई को टीम की तुर्फ से हमारे पास में क्या डेट है वह यहांपर जान लेगा रचेहांरीं थाों है कि यहांपर हो रा देख के रचेंदर ओढ़ेशन योह अभी और रुखा हुआ है दोस्तों ठीक है तो आपको बिलकुल भी परवा या घबरानी की ज़रूरत नहीं है अभी हमारे पास में कोई जानकारी नहीं है कि कब यह शुरू करेंगे migration करना यानि पाई को टीम जो है वो कब migration वाला जो पार्ट है वो कब फिर दुबारा से चालू यह लोग करेंगे ठीक है जैसी चालू करेंगे आप सभी के पास में balance जो है वो पहुंचना शुरू हो जाएगा normally mainnet migrations occur in batches based on when a pioneer complete step 7 in the main net checklist after signing set up step 7 normally migration could be done immediately और take up up to 7 days depending on the queue यानि कि दोस्तों जब आप लोग यहां पर migration के लिए apply करते हो तो आपके पास में 7 days का duration आपके पास में होता है तो 7 days के अंदर आपके पास में आ जाता है अगर नहीं आता है तो वो बढ़कर के जाद से यादा friends देख सकते हैं आप यहां पर लिखा हुआ है 14 days so normally migration could be done immediately और take up up to 7 days demanding on the queue तो यहां पर normally क्या है कि जैसे आपने apply किया तो 24 घंटे के अंदर आपके पास में balance आ जाता है और maximum जो यहां पर इन्होंने बताया है ठीक है up to 7 days बताएं after migration the 14 days pending period start जब आपका migration आपने apply कर दिया उसके 14 दिन के बाद यहां पर बैलेंस वो आ जाएगा यहां पर migration वाला जो पार्ट है या जितने भी लोग यहां पर migration के लिए रह रहे हैं तो इनके पास में अभी फिलहाल यहां पर कोई proper जो है ratio नहीं है कि भाई इतने लोग जो है तो वो migration के लिए रुखे हुए हैं और हमें इसका start जो है करना है migration तो यह दोस्तों इस वीडियो के अंदर update था आप सभी लोगों के लिए उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोगों को दी गई information जो वो अच्छे से समझ में आगी होगी बाकी आपके circle में जो भी कोई यहां पर migration के लिए apply करके सिर्फ इंतिजार कर रहा हो कि भाई कब मेरे पास में मेरा wallet के अंदर balance आएगा तो प्लीज आप सिर्फ ये वीडियो या ये जानकारी उन लोगे साथ में शेर करिए जिससे कि उन लोगी attention थोड़ी सी कम हो जाए या आपकी अपनी जो टेंस हैं उनके साथ भी इस जानकारी को दोस्तो शेर करिए इतना इस वीडियो के अंदर बागी दोस्तो और भी नहीनी अपडेट्स और crypto related projects के लिए दोस्तो चैनल को like, subscribe, bell icon को जरूर प्रेस के रखे मिलते हैं नेक्स वीडियो में और नहीं अपडेट के साथ में तब तक के लिए दोस्तो goodbye, take care and have a good day